नाइट मैचेस दिल्चस्प होते हैं एक पड़िया मैच देखने को मिल सकता है आज जैसा कि आप देख सकते हैं इस पिच पे बिल्कुल भी घास नहीं है और पिच बिल्कुल ड्राइ है स्पिनर्स को मदद मिल सकती है आज दोनों पारी में मिडलोवर्स काफी महतुपूर्ण होने वाले हैं दोनों टीमों के कप्तार और मैच रेफरी मैदान में टॉस के साथ तयार है आज के मुकाबले के लिए ये रही टीम्स दोनों तरफ बहुत होनहार खिलाडी मज़ा आएगा आज शुरुवात हो गई क्रिकेट की दर्शकों की भीड़ भी भारी है विरोधी भी बजाएंगे तालियां जम कर खेलने की तैयारी है दोनों सलामी बल्लेबाज मैदान में उतरते हुए तेज गेंदबाज को लाया गया है तैयार है बल्ले बाजिनिंग्स की पहली गेंद खेलने के लिए हलकी सी थी खाता और नहीं खुला खाता बड़ी सफलता पूरी टीम उत्साइथ होगी इस विगेट के बाद बहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ गेंदबाज बहुत ही चदुराई से गेंद डाल रहे हैं अपने अनुभव का पूरा इस्तमाल करते हुए गलश शॉट सेलेक्शन धागेशाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज गैप में खेला और एक रंचुरा लिया सकारात्मक फील्ड सजाई है कप्तान ने अच्छी कप्तानी गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है इस पिछ पर एक धीमी गती की गेंद जरूर आजमानी चाहिए एक रं लेने में सफल हुए दोनों के लाड़ी स्पिनर आए हैं गेंद बाजी के लिए स्पिन गेंद बाजी के विरुद तो बहुत ही अच्छी बल्ले बाजी करते हैं ये दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहाँ बढ़िया गेम अवेरनेस बैक अप के लिए गए और अपनी टीम के लिए चार बहुमूले रंस बचाए करारा प्रहार बल्ले बाज का छे रन के लिए इस खिलाडी के पास ताकत भी है और नजाकत भी चालाग हैं बल्ले बाज जानते हैं कि उस तरह बाउंडरी छोटी है और इसका पूरा फाइदा उठाया चे रन गैप में खेला और एक रंचुरा लिया खराब ध्रो एक्स्ट्रा रंस मिलेंगे बैटिंग टीम को खेलने की कोशिश लेकिन चूके बड़िया गेंद बाजी बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद भुलाकर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे हवा में गेंद मिल गई विकेट वाह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली की रफतार है इनके पास अच्छी विकेट मिली है पिछली गेंद पर क्या एक और सफलता दिला पाएंगे अपनी टीम को गलश शॉट सेलेक्शन भागेशाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा स्पिन गेंद बाज को आकरमन में वापस लाया गया है कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे हैं गैप में खेला और एक रंचुरा लिया स्टेडियम दर्शकों से खचा खच भरा दिखाई दे रहा है बल्ले से गेंद का जबर्दस संपर्क और इसे छे में किया धबदीव आत्म विश्वास से भरा शौट था ये चतुराई के साथ जान बूज के ग्राउंड के सबसे छोटे हिस्से में खेला किसी दूसरे हिस्से में यकीनन छेरन नहीं मिलते थे इस शौट से अब पांच में गियर में दिख रहे हैं बल्ले बास शायद फिर से बड़े शौट की तलाश में होंगे इस खिलाडी के पास ताकत भी है और नजाकत भी चतुराई भरा चौका दर्शकों ने मैदान पे जबर्दस माहोल बनाया है और खिलाडी भी आज अपना सर्वशेष्ट खेल दिखा रहे है ओ, शानदार गेम लेकिन बल्लेगा किनारा लगा नहीं अच्छा खेला, दोर अनासानी से मिल सकते हैं खूबजूरत थ्रो, पिल्कुल स्टम्स के उपर पावर प्लेगी हो चुकी है समापती यानि अब दो से अधिक फील्डर्स तीस गस के घेरे के बाहर रह सकते हैं तेजी से पहले रन के लिए दौड लगाई, शायद दूसरा रन भी लेना चाहते हैं तेज गेंदबाज को बहतर खेलते हैं ये बल्लेबाज दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहाँ गैप में खेला और एक रंचुरा लिया कैप में केला है, डो रन्स मिल सकते हैं यकीनन इनका पसंदीदा छोर है अब देखना दिल्चस्प होगा कि यहाँ से कितने असरदार साबित होंगे गलश शॉट सेलेक्शन भागे शाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा गेंदबाज अच्छी लाइन लेंद पे गेंद डाल रहे हैं क्या यह विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं खेल दिया है गैप में दूसरे रन की कोशिश जरूर करेंगे क्याप में खेला है दो रन्स मिल सकते हैं वाइड थ्रो है यह खेलाडी के दौरा दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहाँ यह थ्रो विकेड से बहुत दूर थी गेंद गो हवाई यात्रा पे भेजा है ओवर्थ्रो इसकी शायद जरूरत नहीं थी बोनस रन्स जोड दीजिए बैटिंग टीम के खाते में बड़िया रनिंग बिट्वीन दौ विकेड्स मुश्किल गेंद थी बल्ले बास समझी नहीं पाए इस गेंद को कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंद बास भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बासी कर रहे हैं गैप में खेला और एक रंचुरा लिया काफी मेहनद मशक्कत करनी पड़ी है इस थ्रोगों कलेक्ट करने में बड़िया बोलिंग बल्ले बास को परेशानी में डाल रहे हैं ये कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंद बास भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बासी कर रहे हैं कैप में खेला और एक रंचुरा लिया स्टेडियम दर्शकों से खचा खच भरा दिखाई दे रहा है मिलेंगे पूरे चार रंस आत्म विश्वास और बढ़ेगा इस शॉट से बल्ले बास ले में विपक्षी भै में कनेक्टी नहीं कर पाए शानदार गेंद बल्ले बास जरूर पिछली गेंद भुला कर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलारी अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बासों के बीच शानदार रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स शानदार शॉट दिल खुश हो गया इस शॉट को देखकर बहतरीन अंदाज में दिख रहे हैं आज ये चतुराई के साथ जान बूच के ग्राउंड के सबसे छोटे हिस्से में खेला इसी दूसरे हिस्से में यकीनन छेरन नहीं मिलते थे इस शॉट से अच्छी साजेदारी दोनों बल्ले बाजों ने अच्छा साथ निभाया एक दूसरे का काफी अच्छी लेमे लग रहे हैं बल्ले बाज आज बढ़िया बोलिंग बल्ले बाज को परेशानी में डाल रहे हैं ये यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज खेलने की कोशिश लेकिन चूके बढ़िया गेंद बाजी बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद भुला कर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे बल्ले बाज दिल्कुल कमफरडेबल नहीं दिखे इस गेंद पर अड़िया गेंद बाजी गेंद बाज अच्छी लाइन लेंद पर गेंद डाल रहे हैं क्या ये विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं तमाल का ये शॉट मिलेगा चौका बाउंडरीज की आवशक्ता होगी अब बैटिंग टीम को मिल गई सफलता बल्ले बाज से हुई चूक और गेंद सीधा विकेट पे पैविलियन की और लोटना पड़ेगा ना खुश मायूस ना राज निराश बल्ले बाज बड़े शॉट्स मानने से पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा और ये बल्ले का किनारा लगा पर बल्ले बाज बचे ओवर्थ्रो इसकी शायद जरूरत नहीं थी बोनस रंस जोड़ दीजिये बैटिंग टीम के खाते में सका रात्मक फील्ड सजाई है कप्तान ने अच्छी कप्तानी बड़िया बोलिंग बल्ले बाज को परेशानी में डाल रहे हैं ये यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज हवा में दे मारा अच्छा त्रो फील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर प्लेस कर दिया है गैप में और रंज मिलेंगे यहां पर बड़ी या थ्रो स्टम्स के बेहद करीब सूपर शाट खराब गेंड डालते रहेंगे तो ऐसे चौके खाते रहेंगे इनको आज रोग पाना मुश्किली नहीं ना मुम्किन दिखाई दे रहा है खूब सूरज चार रन चार चान लगाने वाले रन बेखौफ अंदाज से बल्ले बाजी कर रहे हैं अब बल्ले बाज बड़ी या टाइमिंग आत्म विश्वास जरूर बढ़ेगा इस शाट से चार रन्स काफी अच्छी लेमे लग रहे हैं बल्ले बाज आज अच्छे से टाइम नहीं कर पाए इस बाज बड़िया गेम सेंस जल्दी से बैक अप में आए और बल्ले बाज को अत्रिक्त रन्स लेने से रोका डेथ होवर्स के लिए विकेट्स बचाना काफी महत्वपून होता है गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है ओवर्थ्रो इसकी शायद जरूरत नहीं थी बोनस रन्स जोड़ दीजिये बैटिंग टीम के खाते में इस पिछ पर एक धीमी गदी की गेंद जरूर आजमानी चाहिए एरियल रूट चुना है इस बाज़ब का कैच बन्लेबास हैरान है ऐसी फील्डिंग देखकर बड़ी सफलता पूरी टीम उच्साइथ होगी इस विकेट के बाद मायूस होंगे बन्लेबास क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम लॉट आएंगी खुशियां अभी गमों का शोर है संभल के रहना यारों ये इंतिहानों का दौर है ओ शांदार गेंद लेकिन बन्लेगा किनारा लगा नहीं बहुत ही बढ़िया शॉट गैप में गई ये गेंद और मिलेगा चौका दर्शकों ने मैदान पे जबर्दस माहोल बनाया है और खिलाडी भी आज अपना सर्वशेष्ट खेल दिखा रहे हैं क्या कैच पकड़ा है अद्भुत और इजी के साथ बल्लेबास की पारी का अंत बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बास वामे गेंद और ये आउट विना खाता खोले वापस लोटना पड़ेगा आयूस होंगे बल्लेबास क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम आज बड़िया ले में नजर आ रहे हैं ये गेंद बास खत्रे की घंटी है बल्लेबासों के लिए कमाल की टाइमिंग और मिलेंगे पूरे चार रन्स बल्लेबास ले में विपक्षी भै में पूरी तरह से चूक गए बल्लेबास आउटस्टेंडिंग गेंद बास बल्लेबास जरूर पिछली गेंद भुलाकर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है सकारात्मक फील्ड सजाई है कप्तान ने अच्छी कप्तानी सपर्दस्ट गेंद बाजी असान नहीं है ऐसी गेंदों को खेंड़ना इस खिलारी के पास ताकत भी है और नजाकत भी चतुराई भरा चौका और यहाँ पे पहली पारी समाप्त हुई फिल्डिंग टीम आज पूरे जोश में दिख रही है एक और एक दो नहीं ग्यारा बनना होगा इन ओपनर्स को रफतार से मुलाकात होगी तेज गेंद बाज अटैक में प्रॉफन गजात बाक पुझे घर से जागी जसाए में आटैक में लाग यहाँ अगरे में गवाँ गमाला कॉफना है छोफन लागई वाँ लागई टॉफना हुटना हाँ अगवाण the टाकिजों गेंद बाज साइट चेंज करते हुए राउंड द विकेट करेंगे गेंद बाजी बढ़िया शॉट और गेंद फीध है बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुए ओवर द विकेट गेंद बाजी करने का निरने खेल दिया है गैप में दूसरे रन की कोशिश जरूर करेंगे रनिंग बिट्वीन द विकेट बहतर रखनी पड़ेगी अच्छा थ्रोव फील्डर का तेज और बिलकुल ठिकाने पर च्छे रन्स मिलेंगे बाज वे खोली और दिखाया अपना जल्वा जबर्दस शॉट सुन्दर टाइमिंग के साथ खेला ये शॉट बल्ले बाज ने रिक्वाइड रन्रेट को अब तक अपने नियंत्रण में रखा है बल्ले बाज उने खूब जूरत थ्रोव बिलकुल स्टम्स के उपर स्लिप्स लगाए हैं आक रामक कप्तानी इस पिछ पर एक धीमी गती की गेंद जरूर आजमानी चाहिए क्लीन बोल्ज गती से मात खा गए और अपना विकेट खो बैठे अपने पसंदीदा अंडास से इस सफलता का जश्न मना रहे हैं गेंद बाज अच्छी विकेट मिली है पिछली गेंद पर क्या एक और सफलता दिला पाएंगे अपनी टीम को गैप में खेला और एक रंचुरा लिया ज़स्विए से लिए क्या गिए खाएंगे खी भाएंगे खीच्ड़ को गैप में केला है, दो रंज मिल सकते हैं स्टम्स के बहुत करीब है ये थो, बड़ी आफ फील्डिंग शौटपन नियंत्रण बिलकुल नहीं रख पाए इस बाद बड़ी याथ रो, स्टम्स के बेहद करीब बल्ले बाजी और गेंद बाजी, दोनों ही द्रिष्टी कोनों से पिछ अभी तक काफी बैलन्स लग रही है एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलाडी स्पिन गेंद बाज को अटैक में लाए है कप्तान गेंद बाज साइट चेंज करते हुए, राउंड द विकेट करेंगे गेंद बाजी स्टेडियम दर्शकों से खचा खच भरा दिखाई दे रहा है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया अच्छा त्रो फील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर बड़िया तरीके से खेला गया ये शॉट, चार रंज मिलेंगे जब ये आकरामक रुख अपनाते हैं, रनों को रोग पाना बहुत मुश्किल लगता है और ये हवाई फायर और दर्श को गो किया है फील्डर्ज में तब्दिल धीली गेंद का तौफ़ा जरूर दिया था और बल्ले बाज ने कहा कुबूल है स्पिन गेंद बाजी के विरुट तो बहुत ही अच्छी बल्ले बाजी करते हैं ये हवाई में गेंद एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलाड़ी जल्दी से कम्प्लीट किया एक रन और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहाँ पर तेज गेंद बाज को वापिस अटैक में लाए है कप्तान फाइन लेक पर कोई फील्डर मौजूद नहीं लाइन लेन्स सठीक रखनी पड़े गिया साधारन फील्डिंग और ये मिस फील्ड तरशाती है कि आपके फील्डर्स कितना दबाव महसूस कर रहे हैं इस तरकी फील्डिंग से बैटिंग टीम पे दबाव बनाने में असमर्थ ही रहेंगे कप्तान खेल दिया है गैप में दूसरे रन की कोशिश जरूर करेंगे दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहाँ खूबजूरत थ्रो पिल्कुल स्टम्स के उपर गैप में केला है दो रन्स मिल सकते हैं बड़िया थ्रो स्टम्स के बेहद करीब तेजी से पहले रन के लिए दोड़ लगाई शायद दूसरा रन भी लेना चाहते हैं इस पिच पर एक धीमी गती की गेंद जरूर आजमानी चाहिए गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर आउट सीधा हातों में मार बैठे हैं खराब शॉर्ट सेलेक्शन पच्चताएंगे बायूस होंगे बल्ले बास क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम गेंद बाजी में बदलाव स्पिन गेंद बास को वापिस लाया गया है गेंद बाज साइट चेंज करते हुए राउंड द विकेट करेंगे गेंद बाजी गैप में खेला और एक रंचुरा लिया ये थ्रू विकेट से बहुत दूर थी दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहाँ अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच शानदार रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स समदार शॉट और ये चक्का चक्के छुडाने वाला चक्का इस खिलारी के पास ताकत भी है और नजाकत भी स्लिप्स लगाएं हैं आकरामक कप्तानी गैप में खेला है दो रन्स मिल सकते हैं तेजी से पहले रन के लिए दोड़ लगाई शायद दूसरा रन भी लेना चाहते हैं एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलारी काफी मेहनद मशक्कत करनी पड़ी है इस थ्रोगों कलेक्ट करने में गैप में खेला और एक रंचुरा लिया खूबसूरत थ्रो पिल्कुल स्टम्स के उपर यकीनन इनका पसंदीदा छोर है अब देखना दिल्चस्प होगा कि यहां से कितने असरदार साबित होंगे एक रन लेने में सफल हुए दोनों खिलारी स्टम्स के बहुत करीब है ये थ्रो बढ़िया फील्डिंग गैप में केला है दो रन्स मिल सकते हैं जल्दी से कंप्लीट किया एक रन अच्छे से टाइम नहीं कर पाए इस बार अच्छा थ्रो फील्डर का तेज और बिलकुल ठिकाने पर तेज भागे और एक रन अपने खाते में जोड लिया स्टम्स के बहुत करीब है ये थ्रो बढ़िया फील्डिंग स्पिन गेंदबाज को वापिस लाया गया है गेंदबाज साइट चेंज करते हुए राउंड दविकेट करेंगे गेंदबाजी सुन्दर शॉट गैप में सीधा चार रंस के लिए गेंदबाज ओन रिमांड चौके छके ओन डिमांड बढ़िया टाइमिंग आत्म विश्वास जरूर बढ़ेगा इस शॉट से चार रंस बल्ले बाज ले में विपक्षी भै में गैप में खेला और एक रंचुरा लिया स्टम्स के बहुत करीब है ये थ्रो बढ़िया फील्डिंग अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच शानदार रंणिंग बिट्वीन दो विकेट्स तेजी से पहले रं के लिए दौड लगाई शायद दूसरा रं भी लेना चाहते हैं स्पिन गेंद बाजी के विरुत तो बहुत ही अच्छी बल्ले बाजी करते हैं ये बल्ले बाज बिल्कुल कम्फरडेबल नहीं दिखे इस गेंद पर बड़िया गेंद बाजी यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज तेजी से पहले रन के लिए दौर लगाई शायद दूसरा रन भी लेना चाहते है तेज गेंदबाज को आकरमन में लाया गया है तेजी से पहले रन के लिए दौर लगाई शायद दूसरा रन भी लेना चाहते है ये थ्रू विकेट से बहुत दूर थी गेंदबाज साइट चेंज करते हुए राउंड द विकेट करेंगे गेंदबाजी हवा में दे मारा एक चुनावती पूर्ण लक्षे देना है तो अब रनों की गती बढ़ानी होगी सपरदस्थ गेंदबाजी असान नहीं है ऐसी गेंदो को खेलना गेंद सीमा रेखा के बाहर खूब सूरच चौका गेंदबाज ओन रिमांड चौके छक्के ओन डिमांड बढ़िया तरीके से खेला गया ये शॉट चार रंज मिलेंगे स्पिन गेंदबाज को आकरमन में वापस लाया गया है गेंदबाज साइट चेंज करते हुए राउंड अविकेट करेंगे गेंदबाजी शांदार चौका गेंदबाजों को चौकाने वाला चौका डेथ होवर्स के लिए विकेट्स बचाना काफी महत्वपूर होता है एरियल रूट चुना है इस बार और ये आउच खूब सूरत कैच जल्द बाजी में खराब शॉट खेल बैठे हैं बल्लेबाज मायूस होंगे बल्लेबाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम ओवर्स विकेट्स गेंदबाजी करने का निरने गैप में खेला और एक रंचुरा लिया गेंदबाज साइट चेंज करते हुए राउंड अविकेट करेंगे गेंदबाजी अच्छे से टाइम नहीं कर पाए इस बार खूबसूरा थ्रो बिल्कुल स्टम्स के उपर अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच शानदार रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स छे रंज मिलेंगे बाजवें खोली और दिखाया अपना जलवा जबर्दस शोट आज ये पूरे नियंत्रण में दिख रहे हैं ओवर द विकेट्स गेंद बाजी करने का निर्ने कोशिश अच्छी थी गैप में खेलने की मगर फील्डर वहां थे मौजूद तेज गेंद बाज को अटैक मिलाया गया है दो रन आसानी से मिल सकते हैं यहां देखना दिल्चस्प होगा कि अगली गेंद कहां डालेंगे गेंद बाज गैप में खेला है दो रन्ज मिल सकते हैं गैप में खेला और एक रंचुरा लिया एक रं लेने में सफल हुए दोनों खिलारी जल्दी से कम्प्लीट किया एक रंच पारी की आखरी गेंद देखते हैं क्या होता है इस पर शानदार जीत बहुत बड़ी आंदास से पहले एक सम्मान जनक लक्ष दिया और फिर उसको सक्सेस्फुली डिफेंड किया झालब किया एक रंच मुझे रऴलाइब चाहिए और अवा एक प्रिए प्रिए पर्सावा भाट मुझे अगा प्रिए प्रिए या प्रिए अगा टोड़ा प्रिए पर्सावा अगा इवागा है